आपको ये देख सकते हो render होने के बाद आपको इस तरह का आउटपुट आता है। आपको साथ में इसके अंदर आपको इधर पे कलर करेक्शन करना होगा। कलर करेक्शन के लिए आपको फ्रेम बफर में यहाँ पर होता है शो कलर करेक्शन का ऑप्शन। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर से आपको जाना पड़ेगा, ग्लोबल सेटिंग में जाना है, लोड करना है। आपको साथ में इसके लोड करने की फ़ाइल भी मिली होगी। उस लोड करने की फ़ाइल मैं बता देता हूँ कहाँ पर है। आप ये इस नाम से आपको मिलेगी, कलर करेक्शन फ्रेम बफर के नाम से फाइल मिली होगी render के फोल्डर के अंदर। उसको आपको लोड करना है। जैसे ही आप लोड करो तो आप देखो यहाँ पर कलर करेक्शन जैसा आपको इमेज में दिखता है वैसे ही आपको दिख जाएगा, आ जाएगा इधर पे। और कुछ नहीं करना है, फिर आपको उसको सेव करना है। इस इमेज को आपको जहाँ पर सेव करना है। तो मैं इधर पे render में सेव करता हूँ। render में सेव कर लिया इसको। फिर render में सेव होने के बाद फिर आपको मिलती है एक फोटोशॉप फाइल। उस फोटोशॉप फाइल को आपको ओपन कर लेना है यहाँ पर, ठीक है। तो फोटोशॉप फाइल में आपको ये सब पूरा पूरा रेडीमेड दिख रहा होगा। इसके अंदर आपको क्लाउड भी यहाँ पर दिख रहे हैं। और बोलोगे मेरा एक्सटीरियर तो अलग होगा, उसके अंदर क्लाउड कैसे लेके आएंगे हम लोग। जैसे आप, मैं इसके अंदर क्लाउड को निकाल दे रहा हूँ, राइट। तो इसके अंदर इसको भी मैंने निकाल दिया। अभी यहाँ पर जो हम लोग को यहाँ पर भी इसके अंदर थोड़ा सा कलर करेक्शन ऐड हुआ है, आपको ऐड करने की जरूरत है तो ऐड कर सकते हैं। इधर पे आपका, आपने जो भी render निकाला है इस फाइल के अंदर आपके एक्सटीरियर के ऊपर, तो आपको बस इधर प्लेस करना है फोटोशॉप के ऊपर। आपकी render फाइल को प्लेस करना है। आपकी render फाइल थोड़ी सी नॉर्मल कलर करेक्शन थोड़ा सा डल दिखेगा, ठीक है। तो उसको क्या करना होगा, इधर पे अल्ट प्रेस करना है। देखो इधर पे देखो दो गोले दिख रहे हैं यहाँ पर, अल्ट प्रेस करना है और ड्रैग करना है। तो आपको इस तरह से ये इस तरह से लोड हो जाएगा। तो इस तरह से इसका कलर करेक्शन भी सही हो जाएगा जैसा आपको दिखता है, ठीक है। अभी बोलेगा क्लाउड का क्या, क्लाउड कैसे कर सकते हैं, आपका एक्सटीरियर अलग रहेगा तो उसके लिए क्लाउड का क्या, आपको अभी यहाँ पर सबसे पहले तो जिस स्काई को चेंज करना है इधर पे उस लेयर को सिलेक्ट करो, ठीक है। चेंज करने से पहले जैसे कि इसका स्काई मेरे को चेंज करना है तो उसका स्काई को चेंज, मैं थोड़ा ऊपर से लेयर में लेके जाता हूँ, थोड़ा कंफ्यूजन कम होगा। मैं इसको ऊपर लेयर पे लेके जाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर ऊपर लेयर पे ये पुराना वाला स्काई है, ये ऊपर लेयर पे आ गया, हम लोग उसको सिलेक्ट करके रखते हैं जो अभी हम लोग ने लोड किया है। तो इसको हम लोग यहाँ से स्काई को चेंज कर सकते हैं। एडिट मेन्यू में जाके स्काई प्लेसमेंट में जाना है। फिर इधर पे हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर देखो जैसे इधर पे स्काई आ रहा है काफ़ी फ्लैट, तो इधर पे ये भी फ्लैट स्काई में चेंज हो जाएगा। देखो काफ़ी अभी फ्लैट हो गया। तो इसको हम लोग मिक्स कर सकते हैं, यहाँ से अलग अलग स्काई के ऑप्शंस मिलते हैं। इधर पे आप देख सकते हो नाइट व्यू का स्काई, या फिर आपको बैकग्राउंड में ऐसा कुछ स्काई ऐड करना है तो ये देखो स्काई उस टाइप का स्काई यहाँ पर ऐड हो गया है। फिर ये आपको फाइनल रखता है या फिर कुछ इसके अंदर एडिट करना आप यहाँ से एडिट कर सकते हो, या फिर इसको हल्का फेड, फेड आउट, या फिर पूरा हंड्रेड परसेंट आपको यही पीछे वाला स्काई चाहिए, तो वो सब सारी चीज़ें आप यहाँ से मिक्स एंड मर्ज कर सकते हो यहाँ से इसके ज़रिए। जब ये आपका हो जाता है फिर इसके अंदर आपको करना है ओके, तो ये आप देख सकते हो इस तरह से आपका ये आउटपुट बन जाता है। तो आप इसको सीधा आप सेव एज कर सकते हो, जैसे आपको सेव एज करना है आपको फाइनल render में। यानी इसको मैं एक्सपोर्ट कर देता हूँ लेटेस्ट वर्जन के हिसाब से, इधर पे एक्सपोर्ट, और ये मेरा, मेरा फाइनल इमेज रेडी हो गया है।
ठीक है, इस तरह से आप अपने फाइल में भी काम कर सकते हो। अगर आपका खुद का एक्सटीरियर है, आपने इसकी जगह पे अपना खुद का एक्सटीरियर डाला है, तो आपको इस तरीके प्रोसेस करने पड़ेंगे सेम टू सेम क्लाउड और इफेक्ट लेके आने के लिए।
pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको three D model, scene file, texture और tutorials. और भी यहाँ जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो। इस तरह की और भी वीडियो देखना चाहते हो आप लोग तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाजू के बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।